Hello friend, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम आपके लिए लेके आए हैं बहुत ही ज़्यादा चटपटा सा, कुरकुरा सा, करारा सा नाश्ता, जिसके सामने आप समोसा और कचौड़ी भूल जाएंगे। ये नाश्ता जितना ज़्यादा टेस्टी है उससे ज़्यादा ये हेल्दी है और इसे हम बनाएंगे किचन की बेसिक चीज़ों के साथ, जो 100% गारंटी के साथ बता रहे हैं आपको आपके किचन में मिल जाएगी। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने क्या लिया है, यहाँ पे मैंने लिया है हर किचन में मौजूद सूजी, जिसको रवा भी बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। तो यहाँ पर जो मैंने सूजी ली है वो बारीक वाली सूजी ली है। अगर आपके पास मोटी वाली हो तो आप मोटी वाली भी ले सकते हैं। वेट नहीं ये हमारी 150 ग्राम है और नाप में एक बड़ा कप है। अगर आप चाहें तो कटोरी से भी मेज़रमेंट कर सकते हैं। तो इस रेसिपी में मेज़रमेंट का बहुत ही ज़्यादा ख्याल रखना है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन मिल पाए सबसे पहले और आप हमारी आसान रेसिपी का फ़ायदा उठा पाए सबसे पहले। अब हम क्या करेंगे, सबसे छोटा वाला मिक्सी का जार लेंगे, उसके अंदर इसको ट्रांसफ़र करेंगे और अब इसके बाद हम इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज़ डालेंगे। तो फ्रेंड अब इसके अंदर हम डालेंगे एक टेबलस्पून तक चावल का आटा। अगर आपके पास चावल का आटा ना हो तो आप इसकी जगह पे मैदा भी डाल सकते हैं। तो चावल का आटा डालने से क्या होगा, ये बहुत ही ज़्यादा कुरकुरा बनेगा नाश्ता और बिल्कुल भी ऑयल इसके अंदर नहीं सोखेगा। तो ये जो टिप दे रहे हैं इसे ज़रूर फॉलो करना। अब हम क्या करेंगे, इसको कवर करके मिक्सी को चलाकर एक से दो बार चलाकर रोक देंगे, तो जिससे क्या होगा, ये बहुत ही अच्छे से पिस जाएगी। तो चलिए इसको पीस के लेके आते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको पीस लिया है। पीसने में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती, बिल्कुल अच्छे से पीस गया है। अब एक बड़े साइज़ का बर्तन ले लेंगे और इसके अंदर इसको ट्रांसफ़र करेंगे। तो फ्रेंड देखिए ट्रांसफ़र करने के बाद अब इसके अंदर हम डाल रहे हैं हाफ टी स्पून तक शुगर, जिसको चीनी बोलते हैं, शक्कर भी बोलते हैं। अगर इसका कोई नया नाम हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। और अब इसमें हम डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। तो नमक आप जितना खाते हैं उतना डाल सकते हैं। अब इसमें हम डालेंगे हाफ टी स्पून तक जीरा, जिससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आने के साथ साथ लुक भी अच्छा आएगा। और अब इसमें हम डालेंगे कुटी हुई लाल मिर्च। तो कुटी हुई लाल मिर्च हम डाल रहे हैं हाफ टी स्पून तक। अगर आपके पास कुटी वाली ना हो तो आप पिसी वाली भी डाल सकते हैं। अब इसमें हम आधा नींबू का रस डालेंगे, जिसको हमने इस तरीके से निचोड़ लिया था ताकि इसमें बिल्कुल भी बीज ना जाए। और अब इसमें हम डालेंगे कसूरी मेथी, जिसको हम इस तरीके से मसल कर डालेंगे। अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसकी जगह पे हरा धनिया डाल सकते हैं या फिर अजवाइन भी डाल सकते हैं। और अब इसके बाद हम इसको चटपटा बनाने के लिए इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा चाट मसाला, क्योंकि हमने नींबू का रस भी डाला है तो ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ चौथाई चम्मच। अब सारी चीज़ों को बिल्कुल अच्छे से मिक्स कर देंगे। तो देखिए इस तरीके से मिक्स कर दिया है। और अब इसके अंदर हम डालेंगे पानी। तो जिस बर्तन से हमने सूजी लिया था उसी से आपको पानी लेना है। तो जितना आपने सूजी लिया था उतना ही पानी लेना है और थोड़ा थोड़ा डाल के इस तरीके से मिक्स करना है, एक साथ डाल के नहीं मिक्स करना है। तो बहुत ही simple सा मेज़रमेंट है, जिस कटोरी से आप सूजी लीजिए उसी से आप पानी लीजिए।
तो इस तरीके से हमें इसको अच्छे से फेंटते जाना है और थोड़ा थोड़ा पानी डालकर मिक्स करते जाना है। तो अभी आपको लग रहा होगा कि ये बैटर थोड़ा सा लिक्विड है, लेकिन जब सूजी हमारी फूलेगी तो ये बिल्कुल अच्छे से गाढ़ा हो जाएगा। उससे पहले हम इसमें क्या डालेंगे आइए आपको बताते हैं, जिससे ये नाश्ता बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनेगा अंदर से और फ्लफ़ी बनेगा। तो फ्रेंड वो क्या है आइए आपको बताते हैं। तो वो फ्रेंड है ऑयल। तो अब इसमें हम दो चम्मच ऑयल डालेंगे, cooking ऑयल। तो यहाँ पे आप रिफाइंड ऑयल ले सकते हैं, बटर भी ले सकते हैं, या फिर आप इसमें क्या डाल सकते हैं, आप इसमें घी भी डाल सकते हैं, लेकिन आप इसमें सरसों का तेल मत डालना। अब इसको हम अच्छे से मिला देंगे और अब इसको हम पाँच मिनट का रेस्ट देंगे ताकि सूजी अच्छे से फूल जाए और सारे फ्लेवर बिल्कुल अच्छे से निकल आए। तो चलिए इसको साइड में रख देते हैं, तब तक आगे का काम करते हैं। तो फ्रेंड आगे गैस की तरफ। यहाँ पे देखिए मैंने कढ़ाई ली, आप चाहें तो पैन भी ले सकते हैं। पहले कढ़ाई को अच्छे से गर्म कर लेंगे। जब कढ़ाई गर्म हो जाएगी तब इसमें हम एक छोटा चम्मच ऑयल डालेंगे। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। ऑयल को बिल्कुल अच्छे से गर्म कर लेना है। जब तक ऑयल गर्म नहीं होगा हमें कुछ भी नहीं करना है। जैसे ऑयल गर्म हो जाएगा हम इसमें हाफ टी स्पून डालेंगे ज़ीरा। जीरे को हम दस से पंद्रह सेकंड चटकने देंगे, बिल्कुल भी काला नहीं करेंगे। जब जीरा हमारा अच्छे से चटक जाएगा तब इसमें हम डालेंगे दो चुटकी हींग, जो फ्लेवर को बढ़ाने के साथ साथ नाश्ते को पचाने में आपकी मदद करेगी। अब दोनों चीज़ों को हम वापस से 10 से 15 सेकंड कुक कर लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे दो ग्रीन चिली। अगर आपका बच्चा बहुत ज़्यादा छोटा है तो आप ग्रीन चिली को हटा सकते हैं। 10 से 15 सेकंड हम ग्रीन चिली को अच्छे से पका लेंगे। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन, जो हमने इस तरीके से मोटा मोटा कट कर लिया है। तो यहाँ पे मैंने एक इंच का अदरक लिया था और चार से पाँच लहसुन की कलियों को इस तरह से कट कर लिया है। अगर आप लहसुन और अदरक नहीं खाते तो इसको हटा सकते हैं। तो यहाँ पे हमें इसको भी अच्छे से पका लेना है ताकि लहसुन और अदरक का कच्चापन निकल जाए। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज, जिसको मैंने इस तरीके से मोटा मोटा कट करके लिया है। तो सिर्फ एक प्याज जाएगी, अगर आपकी बड़ी है तो आपको आधा डालना है। प्याज को हम हल्का सा लाइट सा पिंक कलर आने तक पका लेंगे। जब प्याज हमारी हल्की सी ट्रांसपेरेंट होने लगेगी तब हम आगे का काम करेंगे। तो प्याज को पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बस 10 से 15 सेकंड लगेंगे और प्याज आपकी अच्छे से लाइट ब्राउन हो जाएगी। तो देखिए हो चुकी है हल्की हल्की सी, हल्का सा कलर आना शुरू हो गया है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे कुछ मसाले जो बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, जो आपको हर किचन में आसानी से मिल जाएंगे। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम इसमें डालेंगे टर्मरिक पाउडर यानी हल्दी। तो हल्दी हमें ज़्यादा नहीं डालनी, सिर्फ हाफ टी स्पून डालनी है। फिर इसके बाद हम इसमें डालेंगे भुना हुआ ज़ीरा चौथाई चम्मच, जिसका बहुत ही अच्छा टेस्ट आएगा। थोड़ा सा हम डालेंगे चाट मसाला। अगर आपके पास चाट मसाला ना हो तो आप इसकी जगह पे नींबू का रस डाल सकते हैं या फिर ड्राई आमचूर पाउडर यानी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। थोड़ी सी कुटी हुई लाल मिर्च चौथाई चम्मच, क्योंकि हमने इसमें हरी भी डाली है। और अब हम क्या करेंगे, सारे मसालों को वापस से 10 से 15 सेकंड भून लेंगे।
मसालों को भूनना बहुत ज़रूरी है, इससे क्या होगा, मसाले का जो कच्चापन है वो निकल जाएगा और recipe आप लंबे समय तक स्टोर कर पाएंगे। तो यहाँ पे देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुन गई है, बहुत ही प्यारी सी खुशबू आ रही है। अब हम क्या करेंगे, अब इसमें हम क्या डालेंगे आइए आपको बताते हैं। तो अब इसमें हम डालेंगे गाजर, जो हमने दो चम्मच लिया है, ज़रा नहीं लिया है, और गाजर को मैंने ग्रेट करके लिया है। आप चाहें तो इसको छोटे-छोटे पीस करके भी ले सकते हैं। तो वैसे तो बच्चे वेजिटेबल खाते नहीं, तो आप इस तरीके से उनको खिला सकते हैं। तो अगर आप गाजर नहीं डालना चाहते तो आप इसमें कोई और सब्ज़ी भी डाल सकते हैं, जैसे पत्ता गोभी, शिमला मिर्च। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे मटर। तो यहाँ पे देखिए मैंने सौ ग्राम मटर लिया है, जिसको मैंने बॉईल कर लिया है, हल्का सा नमक डाल के, बहुत ज़्यादा नहीं, एक चुटकी, जिससे क्या होगा ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गए। ये देखिए। तो अगर आप मटर नहीं डालना चाहते तो आप इसको हटा सकते हैं, लेकिन इस समय मटर का सीज़न भी चल रहा है और मटर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है और हेल्दी भी होता है। तो इस तरीके से मटर को बॉईल करके डालेंगे तो टाइम की बचत होगी। और मटर को बॉईल होने में बहुत ही कम टाइम लगता है, मैक्सिमम पाँच मिनट। और जब आप नमक डाल देते हैं तो दो ही मिनट में वो बॉईल हो जाता है। अब हम क्या करेंगे, इसको भी दस से पंद्रह सेकंड अच्छे से भून लेंगे। तो देखिए मटर बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। अब इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, बच्चों के फेवरेट आलू। तो मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू को बॉईल करने के बाद ठंडा कर लिया था। ठंडा करने के बाद ही मैंने इसको इस तरीके से ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो इसको मैश करके भी ले सकते हैं। तो मैश या ग्रेट जो भी करिए, आलू को ठंडा करके ही कीजिए। तो अभी तक हमने नमक नहीं डाला है। उसका कारण क्या है कि जब हम इसकी अच्छे से भुनाई कर लेंगे तब नमक डालेंगे। अगर आप ऐसे ही डाल देंगे तो आलू अपना पानी छोड़ देगा और recipe बेकार हो जाएगी। तो इसीलिए हमें इसको अच्छे से भूनना है। ये देखिए इस तरीके से मिक्स करते हुए। और फिर इसके बाद हम इसमें क्या डालेंगे, थोड़ा सा गरम मसाला जो मेरा होममेड है। अगर आपको इसकी recipe चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना, आपके साथ शेयर करेंगे। सिर्फ चौथाई चम्मच। और अब इसमें हम डालेंगे नमक। तो नमक हमें लास्ट मोमेंट पे डालना है और जितना नमक आप खाते हैं उतना डाल सकते हैं, लेकिन ख्याल ये रखना है कि नमक हमने अपने बैटर में भी डाला है, तो इसलिए हमें ज़्यादा नमक नहीं डालना है। तो यहाँ पे नमक डालने के बाद वापस से हम इसको अच्छे से भून लेंगे ताकि नमक और गरम मसाले का जो फ्लेवर है वो भी बिल्कुल अच्छे से समा जाए इसके अंदर। ये देखिए भूनते भूनते ये पैन छोड़ना शुरू कर दिया है। इस तरीके से हमने इसको अच्छे से भून लिया है। और अब इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरा धनिया, जो हम ढेर सारा डालेंगे। तो यहाँ पे मैंने दो से तीन चम्मच हरा धनिया डाला है। और यहाँ पे हरा धनिया डालते समय आपको ख्याल ये रखना है कि हरा धनिया को अच्छे से वॉश करने के बाद फ़ैन के नीचे रख देना, जब वो बिल्कुल सूख जाए तब इसको कट करके डालना। हरा धनिया में बिल्कुल भी नमी नहीं होनी चाहिए। अब हम क्या करेंगे, हरा धनिया डालने के बाद दस से पंद्रह सेकंड और कुक करेंगे।
और अब इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना है, क्योंकि अगर आप हरा धनिया डालने के बाद पकाएंगे तो ये हरा धनिया जो है काला हो जाएगा और इसका टेस्ट भी अच्छा नहीं आएगा और लुक भी अच्छा नहीं आएगा। तो इस तरीके से हमारी मज़ेदार सी चटपटी सी स्टफिंग रेडी हो चुकी है, जिसको आप चख लीजिए। अगर आपको कुछ भी कम ज़्यादा लगे तो आप अभी ऐड कर सकते हैं, क्योंकि बनने के बाद हम नहीं ऐड कर पाएंगे। तो मैंने चेक कर लिया है, बहुत ही परफेक्ट है, बहुत ही चटकारेदार है। अब गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और इसको हम ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो फ्रेंड तीन से चार मिनट हो चुका है इसको रेस्ट पे रखे हुए। चलिए खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारा बैटर बिल्कुल अच्छे से फूल गया है। पहले बहुत ज़्यादा लिक्विड था, अब इस तरीके से देखिए गाढ़ा हो चुका है। अब आप इसको इस तरीके से चम्मच से गिरा गिरा कर देखिए, अगर ये रुक रुक के गिर रहा है तो समझ जाइए परफेक्ट है। और इसको अब हम दस से पंद्रह सेकंड अच्छे से फेंटेंगे, क्योंकि हमने इसको रेस्ट पे रखा है तो ये बहुत ही अच्छे से फूल गया है। तो फेंटने से क्या होगा, जो इसमें एयर होगी वो निकल जाएगी, recipe बहुत ही ज़्यादा कुरकुरी और क्रिस्पी बनेगी। और फेंटते समय आपको ख्याल ये रखना है कि एक ही डायरेक्शन में हाथ को चलाना है, ऐसा नहीं करना है एक बार इस तरफ से और एक बार इस तरफ से, ऐसे आपकी recipe ख़राब हो जाएगी। तो दस से पंद्रह सेकंड करेंगे। अगर आपको ज़्यादा जल्दी तो आप इसमें थोड़ा सा बेकिंग पाउडर या खाने वाला मीठा सोडा ऐड कर सकते हैं, लेकिन फिर वो हेल्दी नहीं होगा। तो देखिए इस तरीके से फेंट कर रेडी हो चुका है। अब चलते हैं बनाने के प्रोसेस की तरफ। तो फ्रेंड यहाँ पे देखिए मैंने एक पैन लिया है, आप चाहें तो तावा भी ले सकते हैं, जो भी बर्तन लीजिए थोड़ा सा फैला हुआ और थोड़ा सा भारी लीजिए। और अब हम क्या करेंगे, पैन को अच्छे से गर्म करने के बाद अब इसमें हम डाल देंगे हाफ टी स्पून तक ऑयल। आप घी और बटर भी डाल सकते हैं। और इस तरीके से फैला लेंगे चारों तरफ से अच्छे से। और अब इसको हम धीमी धीमी आंच पर गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। तो यहाँ पे ख्याल रखना है गैस का फ्लेम हमें हाई नहीं रखना है, धीमी धीमी आंच पर इसको अच्छे से गर्म करना है और इस तरीके से चेक करना है। हथेली को ऊपर रखेंगे, गर्माहट महसूस रही तो समझ जाइए गर्म हो चुका है। अब ये जो हमारा बैटर था इसको हम एक बार फेंट लेंगे अच्छे से। फेंटने से क्या होगा, जो सूजी होगी नीचे बैठी हुई वो आराम से मिल जाएगी, क्योंकि सूजी नीचे बैठ जाती है। और अब इसके अंदर हम डालेंगे, तो यहाँ पे हम आधा बैटर डालेंगे और अब हम चम्मच से इसके साइडों में फैलाएंगे। और गैस का फ्लेम हमें मीडियम ही रखना है, हाई फ्लेम पे इस recipe को नहीं बनाना है। अब दस से पंद्रह सेकंड हम इसको कुक होने देंगे, इससे ज़्यादा हमें इसको नहीं पकाना है और इसको हमें कवर करने की भी गलती नहीं करनी है। ये देखिए इस तरीके से आप बिल्कुल अच्छे से फैला देना और बहुत ज़्यादा मोटा मत बनाना। अगर आप मोटा बनाएंगे तो कुक होने में टाइम लगेगा और गैस भी ज़्यादा लगेगी और कुरकुरी भी नहीं बनेगी। तो क्रिस्पी चाहिए तो हल्का सा पतला सा बैटर इस तरीके से फैला लीजिए। ये देखिए फैला दिया, जहाँ जहाँ आपको लगे कि नहीं गया वहाँ वहाँ आप चम्मच से इस तरीके से कर लीजिएगा। अब इसको हम दस से पंद्रह सेकंड ऐसे ही पकने देंगे खुला, और जब दस से पंद्रह सेकंड में ये हल्का सा ड्राई होने लगेगा तब इसके ऊपर हम आगे का काम करेंगे। तो फ्रेंड एक मिनट तक मैंने इसको पका लिया, हल्का हल्का सा ड्राई होने लगा और इस तरीके से देखिए इसमें बबल पड़ने लगे हैं बीच बीच में। अब इसके बाद ये जो हमारी मसालेदार चटपटी स्टफिंग थी उसको हम इस तरीके से लेंगे और इसको हम फैलाएंगे।
तो यहाँ पे आपको जो तकनीक मैं बता रही हूँ उसी तरीके से करना है, एक साथ नहीं डालना है, ऐसे डालते हुए इसको फैलाते जाना है। इससे क्या होगा, ये चारों तरफ फैल जाएगी और बहुत ही अच्छा सा टेस्ट भी आएगा और लुक भी बहुत प्यारा आएगा। जितने आप अच्छे से मसाला लगाएंगे चटपटा वाला, उतना ही ये ज़रा टेस्टी लगेगा और एक बार में आप पूरी फैमिली के लिए इस रेसिपी को तैयार बनाएंगे, यानी तैयार कर पाएंगे, बार बार बनाने का झंझट नहीं पड़ेगा। ये देखिए इस तरीके से मैंने लगा लिया है, किनारों को मैंने छोड़ दिया है, किनारों पे नहीं लगाना है। हो गया परफेक्ट। और अब ये जो हमारा बचा हुआ बैटर था इसको हम इसके ऊपर डालेंगे, लेकिन इस तरीके से हल्का हल्का सा लेयर लगाएंगे और इसको छुपाएंगे, एक साथ नहीं डाल देना है, जैसे मैं कर रही हूँ उसी तरीके से करना है। अच्छे से छुपा दीजिए ताकि कोई जान ना पाए कि आपने इसके अंदर क्या फिल किया है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से मैंने इसको फैला दिया है। और अब इसको हम कवर करके कम से कम धीमी धीमी आंच पर तीन से चार मिनट तक पकने देंगे और तीन से चार मिनट में ये अच्छे से सिक जाएगा। फिर उसके बाद हम इसको टर्न करेंगे। तो चलिए कवर कर देते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको कवर कर दिया है। अब इसको हम मीडियम फ्लेम पर पकने देंगे, हाई फ्लेम पर नहीं पकाना है, नहीं तो ये जल जाएगा और अंदर से अंदर तक कुक नहीं हो पाएगा। तो चलिए तो फ्रेंड दो से तीन मिनट हो चुके हैं इसको पकते हुए। चलिए इसको खोल के देख लेते हैं। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छे से एक साइड से सिक गया है और यहाँ पे इस तरीके से टच करेंगे, देखिए बिल्कुल भी फिंगर पे लग नहीं रहा है। और इस तरीके से साइडों को भी चेक करेंगे तो यहाँ पे देखिए साइडें बिल्कुल आराम से इस तरीके से अलग हो गई हैं, यानी ये एक साइड से सिक गया है। अब इसको पलटने का बहुत ही आसान तरीका बताएंगे। इस पर एक प्लेट रख लीजिए इस तरीके से और इसको इस तरह से पलट दीजिए और अब इसके ऊपर इस तरह से डाल दीजिए। डालने के बाद आपको क्या करना है, इसको थोड़ा सा सेट कर देना है। तो मैं आपको बताती हूँ अभी, ये देखिए। और अब हम इसको वापस से कवर करके दो मिनट और पका लेंगे। तो छः से सात मिनट का टाइम लगेगा इसको पकने में और आपको खा के मज़ा आ जाएगा। तो चलिए इसको पका लेते हैं। तो फ्रेंड दो से तीन मिनट हो चुका है इसको दूसरे साइड से भी पकते हुए। चलिए हटा के देख लेते हैं। ये देखिए कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि आप इसे कैसे चेक कर सकते हैं। तो ये देखिए इस तरीके से हम इसको कर रहे हैं तो ये बिल्कुल छोड़ रहा है, यानी रेडी हो चुका है। आप चलिए इसको प्लेट में निकाल कर सर्व करके आपको इसका फाइनल रिजल्ट दिखाते हैं।
तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने निकाल लिया, कितना ज़्यादा क्रिस्पी है। अब इसकी हम कटिंग करेंगे। तो यहाँ पे मैंने पिज़्ज़ा कटर लिया है, आप चाहें तो इसको नाइफ़ से भी कट कर सकते हैं। तो आप चाहें तो इसे ऐसे भी इंजॉय कर सकते हैं कट करके, या फिर आप इसको क्या कर सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा जल रहा है तो आराम से इसको हम कट करेंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से कट गया है। और अब इसको हम इस तरीके से बीच से कट करेंगे। तो चलिए कट कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए इस तरीके से मैंने इसको कट कर लिया है, बिल्कुल अच्छे से कट गया है। अब चलिए इसको निकाल के प्लेट में सर्व करते हैं। तो फ्रेंड बनकर रेडी हो चुका है हमारा चटपटा सा कुरकुरा सा करारा सा नाश्ता। देख लीजिए इसका फाइनल रिजल्ट कितना ज़्यादा खूबसूरत लग रहा है, जितना ज़्यादा देखने में खूबसूरत लग रहा है, खाने में उससे ज़्यादा क्रिस्पी है और अंदर से कितना ज़्यादा सॉफ्ट है। मैं आपको तोड़ कर दिखाती हूँ। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से स्टफिंग फिल है और कितने बराबर से फिल है। और यहाँ पे जब आप इसे खाएंगे चटनी के साथ, केचप के साथ, तो आपको मज़ा आ जाएगा। कैसी लगी आपको हमारी मज़ेदार सी recipe कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। Recipe में कुछ भी अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होने के साथ साथ कम तेल का है, लाइट वेट है और दूसरी बात बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है, हेल्दी है और आप इसे बच्चों के टिफिन बॉक्स और पति के लंच बॉक्स में दे सकते हैं। चलिए मैं आपको दिखा देती हूँ कितने अच्छे से कुक हुआ है। दोनों साइड से देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से कुक हुआ है। तो फ्रेंड मिलते हैं बहुत ही जल्दी नई recipe के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Love you all, bye and take care. Recipe कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना डियर।